Modak के तो बहुत सारे फ्लेवर्स अवेलेबल हैं मार्केट में, पर हलवाई वाले जो modak बनाते हैं ना, mawa modak, उसका टेस्ट तो सबसे बेस्ट है। तो आज हम वही बाज़ार के टेस्ट वाला mawa modak बनाने वाले हैं और बहुत ही कम समय में बनके रेडी होगा ये। इसे बनाने के लिए मैंने एक बड़ा चम्मच घी डाल दिया है कढ़ाई में और जैसे ही घी मेल्ट हो जाए इसमें हम डाल देंगे एक कप Milk powder. अब हम Milk powder और घी को कंटिन्यूसली चलाते हुए इसे भून लेंगे और याद रहे हमें इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही भूनना है। Milk powder को भूनते वक्त अगर आपको ऐसा लगे कि Milk powder के लम्प्स बन गए हैं, Spatula की मदद से उसे इसी तरीके से तोड़ते जाइए। मैंने अपने बर्नर का फ्लेम मीडियम रखा है और मैं इसे कंटिन्यूसली चला रही हूँ। अब हम इसमें एक और बड़ा टेबलस्पून घी डाल देंगे, यानी कि मैंने टोटल दो चम्मच घी का इस्तेमाल किया है यहाँ पे। घी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कीजिए और चलाते रहिए। अगर आप लो फ्लेम पर Milk powder को भूनेंगे ना तो आपके हाथों का तो बैंड बज जाएगा और टाइम ज़्यादा लगेगा वो भी अलग। तो मुझे मीडियम फ्लेम पर यहाँ पे भूनते भूनते 10 मिनट हो गया है और Milk powder का कलर भी चेंज हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप दूध। दूध को मैंने पहले से ही बॉईल कर लिया था और जैसे ही वो नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाएगा उसे हम इसमें ऐड कर लेंगे। दूध ऐड करने के बाद मीडियम फ्लेम पर ही इसे लगभग दो मिनट तक हम भून लेंगे। अब यहाँ पे दो मिनट भूनने का जो प्रोसेस है ना वो बहुत ज़रूरी है, जिससे कि हमारा जो modak है उसकी शेल्फ लाइफ बढ़ेगी। वैसे तो आप इसे चार से पाँच दिन आराम से रूम टेम्परेचर पे रख सकते हैं बाहर, और फ्रिज में भी इसे लगभग एक हफ्ते तक स्टोर भी कर सकते हैं बाद में। अब यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप चीनी डाल दी है और चीनी डालने के बाद हम तीन मिनट और पका लेंगे इसे। जब चीनी मेल्ट होकर कैरमलाइज होगी ना, हमारा जो modak का टेस्ट है वो और भी बढ़ जाएगा और इसका कलर भी एकदम इंटेंस हो जाएगा। और फाइनली हम फिनिश करेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर से, जिससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। अब यहाँ पे मैंने बर्नर का फ्लेम ऑफ कर दिया है और हमारा जो मिश्रण है उसे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे कढ़ाई में ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। आप चाहे तो इसे फ़ैन के नीचे भी रख सकते हैं, पाँच से छः मिनट के अंदर ये ठंडा भी हो जाएगा। अब यहाँ पे modak का मिश्रण ठंडा हो चुका है अच्छे से, इसे मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी और हाथों की सहायता से इसे अच्छे से हम मसल देंगे और एकदम स्मूथ टेक्सचर कर लेंगे। अब इसका जो modak है वो बनाने के लिए आप चाहे तो mould का इस्तेमाल भी कर सकते हैं या फिर बिना mould के भी बना सकते हैं इसे। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि mould के साथ कैसे हम प्रिपेयर कर सकते हैं और इसके लिए मैंने वही mould का इस्तेमाल किया है जिसमें हमने चोको लावा modak बनाया था। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है वो वीडियो तो ज़रूर देखिए चैनल पे जाके।
तो हम जो Mawa modak है उसका थोड़ा थोड़ा मिश्रण ले लेंगे और दोनों तरफ अच्छे से इसे रख देंगे। और हाँ, इस modak के mould को आप ग्रीस करना भूलिएगा मत। ग्रीस करने का जो प्रोसेस है वो नहीं बताया है मैंने, क्योंकि उससे वीडियो और थोड़ा लंबा हो जाएगा। तो इसीलिए थोड़ा कट शॉर्ट करने के लिए आप पहले उसे ग्रीस कर लीजिए और फिर उसमें भरिए modak का मिश्रण। अब जितने भी एक्स्ट्रा है ना उसे हम इस तरीके से हटा देंगे और बेस को एकदम स्मूथ कर लेंगे। और यहाँ पे हमारा बहुत ही डिलीशियस हलवाई स्टाइल Mawa modak बनकर बिल्कुल रेडी है। आप इसे एक बार घर पे बना के तो देखिए, I am sure आप बाज़ार से modak लाना भूल जाएंगे इसका टेस्ट देखने के बाद। इसी तरीके से हम बाकी के modak भी बना लेंगे। तो ये हो गया कि mould के साथ हम कैसे बना सकते हैं modak. अब बिना mould के भी देख लेते हैं, क्योंकि कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनके पास mould नहीं है। तो आप क्या कीजिए, थोड़ा सा मिश्रण ले लीजिए modak का, अपने हाथों के सहायता से उसे अच्छा सा एक शेप दे दीजिए, बिल्कुल इस तरीके से। अब इसे और भी अच्छा लुक देने के लिए हम एक टूथपिक का इस्तेमाल करेंगे। अगर आपके पास टूथपिक नहीं है तो फिर स्पून का यूज़ भी आप कर सकते हैं। जो चम्मच का नीचे वाला हिस्सा होता है ना, उसे यूज़ कर कर इस तरीके से हम कर्व लाइंस बना लेंगे modak के ऊपर। तो आप भी इस रेसिपी को घर पे ट्राई कीजिए और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को Subscribe कीजिए। साथ ही bell icon को क्लिक करना भूलिएगा नहीं। Keep watching.